नमस्ते, मैं Rajesh Naruka, assistant professor history, government college Kekri, इस वीडियो में आपका स्वागत करता हूँ। बीए पार्ट सेकंड का फर्स्ट पेपर मध्यकालीन भारत का इतिहास प्रारंभ होता है सल्तनत काल के इतिहास से और भारत में सल्तनत साम्राज्य के संस्थापक के रूप में कुतुबुद्दीन ऐबक को जाना जाता है। ग्यारह सौ बानवे में तराइन के द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज चौहान को पराजित करने के पश्चात मोहम्मद गौरी ने ऐबक को अपने भारतीय साम्राज्य का प्रतिनिधि नियुक्त किया और उसके पश्चात भारत में 1206 ईस्वी में सल्तनत साम्राज्य की स्थापना हुई। कुतुबुद्दीन ऐबक या कुतुब अल-दीन तुर्किस्तान का निवासी था और उस समय तुर्किस्तान में दास व्यापार अत्यधिक प्रचलित था। ऐबक को भी किसी व्यापारी के हाथों बेच दिया गया था, जिसके पश्चात एक काजी ने उसे उससे खरीदा और उसके पश्चात मोहम्मद गौरी उसका स्वामी बना। कुतुबुद्दीन ऐबक की स्वामी भक्ति और उसके साहस से प्रभावित होकर मोहम्मद गौरी ने उसे अपने अस्तबल का अध्यक्ष अमीर अखूर नियुक्त किया और इसके पश्चात विभिन्न सैन्य अभियानों में ऐबक मोहम्मद गौरी के साथ था। भारत में कुतुबुद्दीन ऐबक के काल को तीन भागों में बांटा जा सकता है। कुतुबुद्दीन ऐबक ने प्रारंभिक काल में मोहम्मद गौरी के सेवक के रूप में यहाँ पर कार्य किया और ग्यारह सौ बानवे के तराइन के द्वितीय युद्ध के पश्चात 1206 ईस्वी तक उसने गौरी के द्वारा जो भारत में साम्राज्य स्थापित किया गया था, उसके प्रतिनिधि के रूप में कार्य किया और 1206 ईस्वी में मोहम्मद गौरी की मृत्यु के पश्चात 1208 ईस्वी तक मलिक या सिपा सालार के रूप में लाहौर और दिल्ली से कार्य किया और इसके पश्चात 1208 में ही उसने सुल्तान का पद ग्रहण किया, क्योंकि इस वक्त तक वह अपनी दासता से मुक्ति प्राप्त कर चुका था और लगभग केवल दो वर्षों के लिए वास्तविक रूप में वह भारत का सुल्तान रहा।
इस प्रकार यह स्पष्ट है कि सुल्तान के रूप में कुतुबुद्दीन ऐबक बहुत अल्प समय भारत में रहा और मुख्य रूप से उसका जो कार्य है वो मोहम्मद गौरी के प्रतिनिधि के रूप में ज़्यादा है। जब ग्यारह सौ बानवे के पश्चात उसने मूल रूप से विभिन्न सैन्य अभियान संचालित किए। पृथ्वीराज चौहान को तराइन के द्वितीय युद्ध में पराजित कर दिया गया था, लेकिन इसके पश्चात भी कुतुबुद्दीन ऐबक को अपने शासन को स्थायी बनने के लिए, स्थायी करने के लिए संघर्ष करना पड़ा। ऐबक ने पृथ्वीराज चौहान के पुत्र गोविंदराज चतुर्थ को शासक नियुक्त किया, किंतु कुछ समय पश्चात ही उसने दिल्ली का शासन स्वयं अपने हाथों में ले लिया। इसके पश्चात उसने दोआब का जो क्षेत्र था, गंगा और यमुना के आसपास का उपजाऊ क्षेत्र, उसके ऊपर अपना नियंत्रण स्थापित करने का प्रयास किया। मेरठ को जीतने के पश्चात उसने अपने प्रयास प्रारंभ किए। ग्यारह सौ तिरानवे में महमूद गजनी ने कुतुबुद्दीन ऐबक को गजनी बुलाया और इसके पश्चात वापस भारत आने के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपने साम्राज्य को स्थायी करने का प्रयास किया। उस समय तक हरिराज अधिकतर अपने हारे हुए प्रदेशों को पुनः प्राप्त कर चुका था, इसीलिए ऐबक ने सबसे पहले हरिराज के विरुद्ध संघर्ष किया और उसे पराजित करने के पश्चात उसने अजमेर का शासन इस किसी सूबेदार को सौंपते हुए गोविंदराज को अजमेर से रणथंभौर भेज दिया। 1206 ईस्वी में मोहम्मद गौरी की मृत्यु के पश्चात कुतुबुद्दीन ऐबक ने दिल्ली के मुस्लिम सामंतों के कहने पर उनका नेतृत्व स्वीकार किया और उसके कुछ समय पश्चात लाहौर में भी मुस्लिम सामंतों ने उसे सत्ता ग्रहण करने के लिए आमंत्रित किया। ऐबक ने लाहौर पहुँचने के पश्चात वहाँ के शासन को हासिल किया, लेकिन उसने उस समय तक सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की। केवल मलिक और सिपह सालार की उपाधियाँ धारण करने के पश्चात उसने न तो अपने नाम के सिक्के ढलवाए और न ही अपने नाम का खुतबा पढ़वाया। और इसका शायद कारण यही था कि उस समय तक कुतुबुद्दीन ऐबक अपनी दासता से मुक्ति प्राप्त नहीं कर पाया था।
मोहम्मद गौरी द्वारा जीते गए प्रदेशों का शासक बनने के पश्चात ऐबक के लिए यह आवश्यक था कि वह अपनी स्थिति को वहाँ पर मजबूत करे, क्योंकि अन्य जो तुर्की सरदार थे वे भी ये समझते थे कि ऐबक की तरह सुल्तान बनने का गौरव वे भी प्राप्त कर सकते हैं और इसीलिए वो समय समय पर कुतुबुद्दीन ऐबक के विरोधी साबित हो रहे थे। ऐबक ने कुछ प्रभावशाली तुर्की सरदारों के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित करके अपनी स्थिति को मजबूत बनाया और अपनी पुत्री का विवाह इल्तुतमिश के साथ किया, जो बाद में अगला सुल्तान भी बना। इस प्रकार से विभिन्न प्रयासों के द्वारा कुतुबुद्दीन ऐबक ने अन्य तुर्की सरदारों से स्वयं को श्रेष्ठ साबित करने का प्रयास किया ताकि उसका सुल्तान बनना सभी को प्रामाणिक लग सके। कुतुबुद्दीन ऐबक ने हिंदू सरदारों की बढ़ती हुई शक्ति को रोकने का भी प्रयास किया। उसने बदायूं के शासक को पराजित किया, लेकिन कालिंजर और ग्वालियर के क्षेत्र जीतने में वह असफल रहा और 1210 ईस्वी में ही लाहौर में ऐबक की मृत्यु हो गई और इस प्रकार उसे शासन करने के लिए अत्यंत सीमित समय प्राप्त हुआ। कुतुबुद्दीन ऐबक का मूल्यांकन करते समय कुछ इतिहासकार मानते हैं कि उसने भारत में सल्तनत साम्राज्य की स्थापना की और इसीलिए उसका योगदान अत्यधिक महत्वपूर्ण है। कुछ प्रारंभिक इतिहासकारों ने कहा है कि उसे लाख बख्श के नाम से जाना जाता था, क्योंकि विभिन्न कार्यों में उसने कई लाख दान किए थे। लेकिन आधुनिक इतिहासकारों का मानना है कि यदि उसने लाखों रुपए दान में दिए थे तो लाखों लोगों की मृत्यु के लिए भी वह जिम्मेदार था और इसीलिए उसे सहिष्णु शासक नहीं माना जा सकता। मोहम्मद गौरी की मृत्यु के पश्चात कई ऐसे तुर्की सरदार थे जो स्वयं को कुतुबुद्दीन ऐबक के समकक्ष मानते थे, जिनमें नसरुद्दीन कबाचा सबसे महत्वपूर्ण था और इसी प्रकार से अन्य तुर्की अमीरों के साथ संघर्ष करके ऐबक ने स्थायी रूप से भारत में सल्तनत साम्राज्य की नींव रखी और इसके लिए निश्चित रूप से निश्चित रूप से उसको श्रेय दिया जा सकता है।
सीमित समय में भी Qutb ud-Din Aibak ने निर्माण के क्षेत्र में विभिन्न प्रयास किए। दिल्ली में उसने कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद का निर्माण करवाया और कुतुब मीनार के निर्माण का कार्य भी उसी ने प्रारंभ किया, जो बाद में इल्तुतमिश के द्वारा पूर्ण करवाया गया। अजमेर में प्राचीन संस्कृत कॉलेज के स्थान पर उसने अढ़ाई दिन का झोंपड़ा का निर्माण करवाया और इस प्रकार से उसने सल्तनत साम्राज्य में विभिन्न स्थापत्य के कार्य किए। ऐबक की मृत्यु के पश्चात कुछ इतिहासकारों का कहना है कि उसका पुत्र आराम शाह 1210 में शासक बना, लेकिन अधिकतर इतिहासकार मानते हैं कि ऐबक के कोई पुत्र नहीं था और उसके पश्चात आराम शाह अगला शासक रहा, जो संभवतः उसका छोटा भाई था। आराम शाह को बहुत अल्प समय सुल्तान के रूप में मिला, क्योंकि मूल रूप से वह सुल्तान के पद के योग्य नहीं था और इसीलिए दिल्ली और अन्य प्रदेश के तुर्की अमीरों ने Qutb ud-Din Aibak के दामाद इल्तुतमिश को दिल्ली आमंत्रित किया ताकि उसे अगला सुल्तान बनाया जा सके। मुख्य रूप से Qutb ud-Din Aibak का नाम इतिहास में महत्वपूर्ण है, क्योंकि उसने भारत में सल्तनत साम्राज्य की स्थायी नींव रखी।